दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों बेल वाली बटन भी दबा दीजिए जिससे हमारी लेटस्ट खबरें आपको सबसे पहले मिलती रहे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊँगा कैसे अपने घर में सुन्दर गमले आप बनाएं और छोटी सी ट्रिक है आप अच्छे गमले बना सकते हैं पहले खाली गमले में मुमी जाल डाले और उसको अच्छे तरीके से पूरे गमले में लगा लें चारो तरफ उपर से नीचे तक लगा लें गमले में जितनी अच्छी डिजाइन होगी उतना ही अच्छा आपका गमला निकलेगा देखिए मैं पूरे गमले में अच्छी तरीके से मुमी जाल लगा रहा हूँ जिससे गमला आसानी से निकल सके फिर गंले के तले में आप जो है सीमेंट के बना हुआ मसाला डालेए और उसको अच्छी तरीके से तले में फैला दीजिए आप चाहें तो इसके अंदर थार भी डाल सकते हैं जिससे आपका गंला मजबूत बनेगा अच्छी तरीके से पी जो तले में सीमेंट को चारो तरफ जो मसाला है फैला दें बढ़िया तरीके से जिससे की नीचे का बेस मजबूत बने देखिए मैंने पूरी तरीके से मसाला तले में लगा दिया अब एक लकड़ी का बना हुआ फ्रेम जो कि आपने खुद बना सकते हैं ऐसे फ्रेम को देखिए चार तरफ से इतना गैप होना चाहिए जिससे कि उसके चार तरफ आप मसाला असानी से भर सकें देखिए मैं आप याप मसाला भरूँगा आप देखिए और उसी तरीके से कि देखिए मैं मसाला भर रहा हूं मसाले को चार तरफ डालिए जिससे की जो लकड़ी का फ्रेम है खिसके नहीं आप चाहें तो गोल गमले में भी बना सकते हैं गोल गमला लाके और जो आपने बजार में गोल गोल डस्ट वीन छोटे छोटे आते हैं उनको भी उनके बीच बीच में ऐसे ही फर्मा के जैसे रखके आप मसाले को भर सकते हैं देखिए मैं चार तरफ से मसाला भर रहा हूं जिससे लकड़ी का फ्रेम बीच में सेट रहे और इधर उधर ना हिले अईसे करके जो है मसाला आप चार तरफ अच्छी तरफ से भर देजी आप चाहे तो इनकी बीच में तार काट के भी डाल सकते हैं जिससे की गमले मजबूती हो और देखिए मैं इस मसाले को दबा रहा हूं जिससे अच्छी तरीके से मसाला अंदर बढ़ जाए और गमला आ जिसे बस आप धम कि This क century आप नहीं ते ऊफिनगाद एक बाइब डवाईं सो फेली कि अच्छी से काड़ महीं अची तरिकाद तक बैठा दे Kings आपने सिर्म मसाला तो गवार बार पर आप एक इस बिदेछ सब्सक्राइब बर रहा हूं और बीज़ीज में इसको दबा भी रहा हूं हूं जिससे की मसाला जो है अच्छी तरीके से निकले मसाला बनाते समय ध्यान डायें सीमेंट और बजरी का सही से मिकसर हो जाए ज्यादा बालू डालने से जल्दी गमला पका टूड़ जाएगा अगर आप पाद ज्यादा बजरी ए मोरम है तो आप उसी सही गमला बनाएं आपका बहुत मजबूत गमला बनेगा यह देखिए में ने गमला पूरा लग लग भर दिया है ऐसे ही आप इस गमले को भरना है और इसको बढ़िया से उपर इसको शेव दे देनी है तो गमले को बरावर करना है ऐसे ही उपर पर दिमाख लगा के घर पे इसे गमला बना लिया आप अपने गमला बना सकते हैं बहुत आसानी से इस गमले को बनाने में तक्रीमन 20 रुपए का खर्चाता है बजार में 60-70 रुपए के मिलता है और इतना मजबूत भी नहीं मिलेगा ये गमला जितना आप धर्मिन बना सकते हैं अच्छा गमला बढ़िया तरीके से चारो तरह मसाला लगाएं बसके गमले में गैपना रह जाएंगे ये देखिए पूरा में मसाला भर दिया है और इसको उपर से चिकना कर दिया है जिससे की कमला उपर से बरावन निकले ये सब करने के बाद में गमले के उपर जो है जो बीच में फ्रेम लगाएं उसके उपर आप जो है इंट रख दीजिए एक यादो जिससे की मसाला दबाव इसको मारे इदर उदर ना भगे और वो फ्रेम बीच में रहे देखिए ऐसे कि पर आप इंट रख दीजिए लगवग ऐसे आप तीन चार घंटे तक इसको रहने दीजिए चार घंटे पाच घंटे के बाद आप उस फ्रेम को निकाल दीजिए बाहर आपका गमला ऐसे होग आप इसमें आप पानी भरके रख दीजिए फिर चोविज घंटे के बाद जो है उसको उस फ्रेम से गमले को आप निकाल लीजिए उल्टा करके और गमले को दीरे दीरे किसी लकडी से या पाइप से दीरे दीए चार तरफ से ठोको हां से भी आप ठोक सकते हैं इसे करके ज पाले को छोड़ देता है और धीरे धीरे जटका मारके आप गमले को निकाल लेगी देखिया आपका गमला ऐसे संदर गमला निकलेगा बेलकुछ साब यह देखिए इतना अच्छा गमला निकला आप यह से अपने घर में गमले बना सकते हैं और मेरे वीडियो को सेर करें, लाइक करें और कमेंट करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और दोस्तों नमस्कार